जो व्यक्ति थोड़े में ही खुश रहता है, सबसे अधिक खुशी उसी के सपास होती है, इसलिए आपके पास जितना है उसी में खुश रहिए मनुष्य का सबसे बड़ा सत्रू है क्रोध, इसलिए मनुष्य का अपनी क्रोध पर लियंतरेंट रखना चाहिए संद्य और सक्क की आदत सबसे ज़ादा बयानक होती है क्योंकि यह किसी भी रिष्टों को बरबात कर सकता है दुनिया में तीन चीज जो कभी भी लंबे समय तक छुप नहीं सकती वेह, सूर्य, चंद्रमा और सत्य यही ब्रामण का अटल सत्य है एक पल एक दिन को, एक दिन एक जीवन को और एक जीवन इस पूरी दुनिया को बदल सकता है क्रोध को प्यार से, बुराई को अच्छाई से, स्वार्त को उधारता से और जोटे व्यक्ति को सच्चाई से जीता जा सकता है जिस व्यक्ति का मन सांत होता है जो व्यक्ति बोलते और अपना काम करते समय सांत रहता है वही व्यक्ति होता है जिसने सत्यप को पा लिया है और जो दूप तकलियोफु से मुक्त हो चुका है अग्यानी व्यक्ति एक बैल के समान है वे ग्यान में नहीं बल्कि आकार में बढ़ता है क्रोध को पाले रखना गरम कोईले को किसी और पर फैगने की नियत से पकड़ गे रहने के समान है इसमें मनुशे स्वय जलता है अगर आप अंदेरे में ढूबे हुए हो तो आप रोसिनी के तलास क्यों नहीं करते एक जागे हुए व्यक्ति को रात बड़ी लंबी लगती है एक ठके हुए व्यक्ति को मंजिल बड़ी दूर नजर आती है इसी तरह सच्चे धरम से बेखबर मूर्ग के लिए जीवन मिरुत्यू का सिलसला भी उतना ही लंबा होता है